Hello everyone, welcome back to our channel. आप हैं यहाँ पर 10वीं पास Male Female Freshers और चाहते हैं यहाँ पर पक्की सरकारी नौकरी पाना, तो यहाँ पर निकल गई है आप लोगों के लिए भर्ती। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो आप लोगों के लिए वैकेंसी निकली है वो निकली है National Institute for the Empowerment of Person with Disabilities दिव्यांगजन में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं, कौन सी वैकेंसी है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एज क्राइटेरिया मांगा गया, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगा गया, क्या यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। उससे पहले आप सभी लोग हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बात की जाए दोस्तों, यहाँ पर जो आप लोगों के लिए वैकेंसी निकली है, मल्टीपल्स ऑफ वैकेंसी आउट हुई है, लेकिन इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए वो वैकेंसी कवर करेंगे जिसमें आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो आइए शुरू करते हैं हमारी पहली वैकेंसी के साथ, जो कि निकली है यहाँ पर आप लोगों की अकाउंटेंट की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है कि आप होने चाहिए यहाँ पर ग्रेजुएट विद कॉमर्स स्ट्रीम। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपके पास 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, 35 साल तक की आपकी उम्र मांगी गई है, लेवल 6 के तहत यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। अब बात करें नेक्स्ट वैकेंसी की, वो निकली है कुक की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है कि आप होने चाहिए 10वीं पास। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, 35 साल तक की आपकी उम्र मांगी गई है, लेवल 1 के तहत यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। ये जो यहाँ पर आपकी वैकेंसी निकली है, इनकी पोस्टिंग रहेगी आपकी सिकंदराबाद में। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट वैकेंसी की, वो निकली है आपकी एमटीएस आया की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है कि आप होने चाहिए यहाँ पर 10वीं पास। डिजायरेबल में मेंशन है कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। इट मीन्स कि अगर आप Freshers है तो भी आप यहाँ पर इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेवल 1 के तहत यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बात करी जाए नेक्स्ट वैकेंसी की, वो निकली है अटेंडर की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है सिंपल 10th पास, कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। 25 साल तक की उम्र मांगी गई है, लेवल 1 के तहत सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। इन दो पोस्ट के लिए आपकी पोस्टिंग रहेगी नोएडा में। नेक्स्ट वैकेंसी निकली है एलडीसी की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है कि आप होने चाहिए 12वीं पास। उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको टाइपिंग आनी चाहिए। 18 से 27 साल तक की आपकी उम्र मांगी गई है, लेवल 2 के तहत यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बात करी जाए नेक्स्ट वैकेंसी की, वो निकली है ड्राइवर की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है कि आप होने चाहिए 10वीं पास, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, मोटर मैकेनिज्म की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, 35 साल तक की आपकी उम्र मांगी गई है, लेवल 2 के तहत यहाँ पर आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बात करी जाए नेक्स्ट वैकेंसी की, वो निकली अटेंडर की, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन मांगी गई है आप होने चाहिए यहाँ पर 10वीं पास, 25 साल तक की उम्र होनी चाहिए, लेवल 1 के तहत सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। इन तीनों पोस्टों की पोस्टिंग जो आपकी रहेगी वो रहेगी कोलकाता में। अब बात कर लेते हैं ये आपको अप्लाई कैसे करना है, तो ये करना होगा आपको ऑफलाइन अप्लाई। एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आपको उसका प्रिंट आउट लेना, उसे फिल करना, उसके साथ सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं। फिर वो दोस्तों आपको, अ, स्पीड पोस्ट करने हैं। यहाँ पर आपको डीडी भी रेडी कराना होगा in favour of director NIEPID, जो कि रहेगा यहाँ पर आपका पाँच सौ रुपये का। S T S C candidate हैं अगर आप, या विमेन कैंडिडेट है तो आपको डीडी रेडी नहीं कराना है। फिर ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको एक एनवलप में पैक करने हैं, एनवलप पे मेंशन करना है application for the post of जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, फिर वो आपको पोस्ट कर देने हैं।
आपको वो कहाँ पर पोस्ट करने हैं वो एड्रेस हम आपको बता देते हैं। आपको वो पोस्ट करने हैं director NIEPID Manovikas Nagar Secunderabad five four time zero nine by nineteen July two thousand and twenty four. जी हाँ दोस्तों, 19 जुलाई से पहले पहले आपको इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर देना है। पक्की सरकारी नौकरी है। फॉर फर्दर नोटिफिकेशन के लिए वेबसाइट को रेगुलरली गो थ्रू करते रहिएगा। बाकी जानकारी के लिए एडवर्टीजमेंट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। एडवर्टीजमेंट को आप अपने आप गो थ्रू जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग आवर वीडियोज.